Hello friend, welcome to my channel JD science classes में आप सभी का स्वागत है। आज हम Reasoning के ऐसे कुछ प्रश्न लेकर आए हैं जो एग्जाम में अगर इन प्रश्नों को आप गलत करते हैं तो निश्चित रूप से अपनी मंजिल से काफ़ी दूर हो जाएंगे। ठीक है, तो ये प्रश्न जो है आपके एग्जाम में कभी भी गलत नहीं करना है। ठीक है, देखिए कठिन प्रश्न आपके गलत हो जाते हैं तो वहाँ पर आपको कम दिक्कत होगी, लेकिन अगर आपसे अगर परीक्षा में जो है आसान प्रश्न गलत होते हैं तो आपको जो है सफल होने में आपको दिक्कत हो सकती है। ठीक है, तो इन प्रश्नों को आप अच्छे से कर लीजिए। देखिए हर सेट में आपके दो दो प्रश्न यहाँ से पूछे गए थे, तो हमने जो है प्रश्न कुछ यहाँ पर कलेक्शन किए हैं जो कई वैरायटी के हैं। तो यहाँ पे आपको एग्जाम में जरूर इसी प्रकार के प्रश्न आपको फिर से देखने को मिलने वाले हैं, तो निश्चित रूप से आप इसमें गलत नहीं करेंगे। ठीक है भाई, तो आइए देखते हैं। पहला प्रश्न है, वह वेन आरेख चुने जो निम्न के बीच संबंध को सबसे अच्छी तरह से समझता है, समझाता है। आप कह रहे हैं कि लड़के, एथलीट और छात्र, ये आपको बताना है। तो बॉयज, एथलीट्स, स्टूडेंट्स, तो ये आपको यहाँ पर कौन सा सही वेन डायग्राम वाला होगा। ठीक है, ऑप्शन है देखिए ये ऑप्शन बी, ऑप्शन सी या ऑप्शन डी। देखिए इसका बनेगा भाई, क्या करेंगे, कुछ बॉय, ये बॉय को दिखा दीजिए और कुछ एथलीट को दिखा दीजिए, ए से डिनोट कर देते हैं। ठीक है, तो क्या करें, कुछ बॉय जो है क्या है, एथलीट हैं, और देखिए कुछ लड़के क्या होंगे, छात्र होंगे, और कुछ छात्र जो हैं एथलीट होंगे। तो इसमें ये संबंध आपका बनेगा। ठीक है, तो यहाँ पे स्टूडेंट हो जाएगा। ठीक है, तो ये आपका डायग्राम बनेगा। ठीक है, तो इसमें आपको कुछ लड़के एथलीट हैं, कुछ लड़के क्या होंगे, छात्र होंगे, और कुछ छात्र एथलीट होंगे। तो ऑप्शन नंबर आपका राइट कौन सा हो जाएगा, बी नंबर यहाँ पे सही हो जाएगा। ठीक है, आइए देखते हैं और कुछ प्रश्न हैं। ये देखिए आपका हर सेट में आपसे प्रश्न पूछा जाता है और जो कि काफ़ी आसान होता है, ये आपके प्रश्न गलत नहीं करना। चलिए देखिए अगले सेकंड नंबर प्रश्न है भी, करें आरेख का अध्ययन करें और उन लोगों की पहचान करें जो केवल एक भाषा बोल सकते हैं। देखिए यहाँ ध्यान देना, केवल बोल दिया, केवल एक भाषा, मतलब प्रश्नों को अच्छी तरह से पढ़ना है। केवल एक भाषा, देखिए केवल एक भाषा कौन कौन बोल रहा है, देखिए ए नंबर है, सी नंबर है और कौन सा है, बी नंबर है। तो यहाँ पे राइट आंसर आपका कौन सा हो जाएगा, तो देखिए सी ए बी। तो ऑप्शन देखिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। कितना आसान है और कम समय लगता है, देखिए यहाँ पे ध्यान रखना है। ठीक है, तो इसी को आपको कई प्रकार से प्रश्न और बना सकता था, कहेगा कि इनमें जो है दो भाषाएं बोलने वाले कितने लोग हैं। अब केवल नहीं लगाया, सिर्फ दो भाषाएं कह दिया, तो भाई ई एफ डी और जी भी होगा। ठीक है, तीनों जी बोल रहा है, जी जो है तीनों भाषाएं बोलेगा। जब अगर केवल कहता दो भाषाएं के लिए तो ई एफ डी लगाते। ठीक है, तो भाषाओं को ध्यान रखकर प्रश्नों को अच्छे तरह से पढ़कर करना है। ठीक है, तो ऑप्शन सी आपका यहाँ सही हो जाएगा। आइए देखते हैं और कुछ प्रश्न। ये देखिए ये वाला प्रश्न आपसे पूछा जाता है। ठीक है, ये वाला आपसे प्रश्न आपसे पूछा जाता है जो कि आपको सरलीकरण से करना आना चाहिए।
देखिए अब कह रहे हैं कि यदि माइनस का अर्थ भाग है, ठीक है, तो आप यहाँ पे साइड में लिख लिया करिए ऐसे, माइनस का अर्थ बराबर भाग, ऐसे लिख लिया करिए, ठीक। और प्लस का अर्थ कह रहे हैं कि गुणा है, ठीक है। और भाग का अर्थ क्या है अभी, घटाव मतलब माइनस है, ठीक है। और गुणा का अर्थ क्या है, गुणा का अर्थ क्या है, ये आपके जोड़ मतलब प्लस, ये आपको कर लेना है। अब यहीं पे आपको रखना है। देखिए 6 लिखिए और भाग का भी आपने देखा, भाग का अर्थ माइनस है, माइनस लगाएंगे, 20 लिखेंगे। देखिए गुणा का अर्थ प्लस है तो प्लस रख देंगे, 12 हो जाएगा। और देखिए ये प्लस का अर्थ क्या कह रहा है, गुणा कह रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे गुणे के सिंबल लगा देंगे, 7 लिख देंगे। और देखिए भाई माइनस का क्या कह रहा है, भाग कह रहा है, भाग कह रहा है, तो ये 1 कर देंगे, ठीक है। ये इस तरह से आपको क्या करना है, बदल लेना है सिंबल को। देखिए एक इससे पहले भाग आएगा तो एक में आपको भाग देना तो 7 ही आएगा, ठीक है। तो अब 7 से गुणा कर लेंगे तो 84 हो जाएगा, बरसते 84 प्लस ये भी इधर उतार देंगे, ठीक है। अब देखिए प्लस प्लस आपको जुड़ जाएगा, ठीक है। तो ये आपके ध्यान रखिए, तो ये 84 6 कितने हो जाएंगे भी आपके 90 हो जाएगा, ठीक है, 90 हो जाएगा। तो यहाँ लिख देते हैं 90 माइनस का 20 तो कितना आ जाएगा, 70 आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर देखिए डी आपका सही हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे बॉडमास रूल आना चाहिए, ठीक है। तो इसमें आप क्या करेंगे, पहले भाग करेंगे, फिर गुणा, फिर जोड़, फिर घटाना करेंगे। तो इन मानों को रखकर सिंबल बदल देना है और आपका आंसर निकल आएगा, ठीक है। तो आपका डी यहाँ सही हो जाएगा। चलिए भाई अगला देखते हैं। देखिए ये भी आपका प्रश्न आया हुआ था, तो इन प्रश्नों को आप गलत नहीं करेंगे एग्जाम में। निम्नलिखित आरेख में करेंगे आयत जो है पुरुष को, आयत आयत देखिए ये आयत है तो ये पुरुष को डिनोट कर रहा है, ठीक है। आयत पुरुष को, त्रिभुज, त्रिभुज जो है ये त्रिभुज है, ये शिक्षित को दर्शाता है, तो ये शिक्षित कर दीजिए, ऐसे आप शॉर्टकट में लिख लिया करिए, दर्शाता है। वृत्त जो है शहरी को, वृत्त क्या है भाई, शहरी को कर रहा है, दर्शाता है। और वर्ग जो है सरकारी कर्मचारी, ये वर्ग है सरकारी कर्मचारी को, सरकारी कर्मचारी को। इस प्रकार आपको जल्दी से कर लेना है, ठीक है। अब यहाँ पे आपसे पूछा गया है, चलिए तो यहाँ पे नीचे आपका प्रश्न है तो और छोटा करते हैं भी, ऑप्शन भी देखिए, ठीक है। अब ये बताइए करना है, तो जिस तरह से आप लिख लिए थे आपको जाना है। आयत जो है आपको पुरुष, पुरुष, ठीक है, कर दीजिए जल्दी से। और त्रिभुज जो है शिक्षित को कर दीजिए, ठीक है। और आपका वृत्त जो है शहरी को दिखा रहा है और वर्ग जो है सरकारी कर्मचारी को, ठीक है। ये हो गया। अब देखिए यहाँ पे आपके प्रश्न नीचे यहाँ पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा एक ऐसे पुरुष का, देखिए पुरुष का प्रतिनिधित्व करता है जो शहरी होने के साथ साथ सरकारी कर्मचारी भी है, ठीक है। तो पुरुष देखिए पुरुष जो है आयत को दिखा रहा है, ठीक है, और पुरुष का प्रतिनिधित्व करता है और जो शहरी है, शहरी कौन है भाई, ये वृत्त वाला, ठीक है, होने के साथ साथ सरकारी कर्मचारी, ये इतना आपको ध्यान देना है। तो ये वाला, ठीक है, और ये वाला, ठीक है, ये करना है। तो यहाँ पर आपको त्रिभुज वाला हमको छोड़ना है। चलिए तो सही ऑप्शन आपका यहाँ पे कौन सा हो जाएगा, तो कहने 6 7 10 या 13। तो इस प्रकार आपका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे। तो कौन दिखा रहा है यहाँ देखिए 6 नंबर आपको ये वाला आ रहा है। कैसा है भाई, शहरी भी है और सरकारी कर्मचारी भी है, तो ऑप्शन यहाँ पे ए नंबर इसका राइट हो जाएगा। तो इस प्रकार आपको करना है, ठीक है। देखिए ये 6 नंबर ये दोनों में आ रहा है, त्रिभुज में भी और सॉरी त्रिभुज नहीं, वृत्त और वर्ग और आयत में, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे कौन सा हो जाएगा, ए नंबर सही हो जाएगा। और देखिए ये वाला देखिए, कहने के निम्नलिखित में से कौन से आरेख देखिए पुरुष शिक्षकों लेखकों के बीच संबंध को सबसे अच्छी तरह से दर्शाता है। तो ये आपका कौन सा हो जाएगा राइट आंसर, देखिए इसमें कौन सा हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए जो पुरुष होंगे वे क्या होंगे, कुछ शिक्षक होंगे, और जो है जो लेखक होंगे वे क्या होंगे, पुरुष भी होंगे और शिक्षक भी होंगे। तो इस प्रकार आपका ये बन जाएगा। तो देखिए ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा, पहला ही क्वेश्चन की तरह ये भी बनेगा, ठीक है। आइए अगला देखते हैं। अब देखिए ये सिंप्लीफिकेशन भी आपके हमें Reasoning में ही पूछा था, मैथ के प्रश्न है। तो ये देखिए इसको कैसे करना है। तो आप जानते हैं पहले क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। तो ये देखिए 12 प्लस उतार लेंगे, तो देखिए 2 से डिवाइड कर देंगे कितना आएगा, 48 में 2 से भाग देंगे तो कितना आएगा, 24 आएगा ना, माइनस का 20 उतार लीजिए, और प्लस का देखिए माइनस का 20 और प्लस लगा दीजिए, और यहाँ पे देखिए मल्टीप्लाई कर दीजिए। आप भाई डिवाइड के बाद मल्टीप्लाई होता है तो 12 हो जाएगा, ठीक है। तो अब इनको देखिए ये 12 ये 12 12, तो 12 12 24 48 हो जाएगा, 12 12 और 24 कितना हो गया, 48 आ गया, और माइनस का 20 बराबर कितना आ गया, 28 हो गया। अब इनमें कितना समय लगता है और आराम से कर लेंगे, ठीक है। तो इन प्रश्नों को आपको गलत नहीं करना है एग्जाम में। चलिए आइए देखते हैं अगला है। देखिए ये वाला आपका प्रश्न है, कहने कि एक पंक्ति में चेतन ऊपर से 18वें हैं, तो ऊपर से 18वें ऐसे फिगर बनाने की जरूरत भी नहीं है, नीचे से 15वें हैं, ठीक है, 15वें हैं, 15वें स्थान पर है, तो उस पंक्ति में उम्मीदवारों की कुल संख्या कितनी है। ये बहुत ही आसान प्रश्न है भी, 18 प्लस 15 माइनस का 1। देखिए माइनस का 1 क्यों करते हैं, क्योंकि जब एक ही व्यक्ति रहेगा, ठीक है। देखिए चेतन के बारे में कहा है ऊपर से भी 18वें और यही बंदा नीचे से भी 15वें हैं। अब भाई एक आदमी क्या दो जगह बैठ सकता है, नहीं बैठ सकता ना, एक जगह, इसलिए हमको एक माइनस करना पड़ता है, ठीक है। तो ये आप जोड़ेंगे तो 8 5 13 हो जाएगा और 1 1 2 1 3 हो जाएगा, माइनस 1 मतलब आपका 32, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। इन प्रश्नों को आपको आसानी से करना है और गलत भी बिल्कुल नहीं करना है, ठीक है भाई। चलिए अगला देखते हैं। अब देखिए ये आपको देखिए ये ऑप्शन देखिए नीचे है, छोटा और प्रश्न करना है, ये क्रम से लगाना है, ठीक है। तो यहाँ से दिखाते हैं, ये आपको क्रम से लगाना है, ठीक है, तो क्रम से लगाना है। तो यहाँ पहला है डॉक्टर, बुखार, नुस्खा लिखना, निदान करना या दवा करेगा। तो पहले क्या आएगा, तो आपको ध्यान रखना है पहले यहाँ पे क्या आएगा, देखिए पहले आपको क्या होगा, बुखार होगा, ठीक है, बुखार होगा, फिर आप क्या करेंगे, डॉक्टर के पास जाएंगे, ठीक है भाई, क्या करेंगे, तो देखिए दूसरा पहला दूसरा पहला यहाँ मिल रहा है, बुखार होगा, डॉक्टर के पास जाएंगे, ठीक है। फिर क्या करेगा आपको यहाँ पे निदान, फिर क्या करेगा नुस्खा लिखना, फिर क्या करेगा दवा करेगा, ठीक है, दवा देगा। तो इस प्रकार आपका कौन सा ऑप्शन यहाँ हो जाएगा, डी नंबर आपका यहाँ सही हो जाएगा, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो डी नंबर आपका यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा ऑप्शन। आइए देखते हैं अगला है। कहें दिए गए चित्र में यदि त्रिभुज जो है स्वास्थ्य को, क्या स्वास्थ्य को बता रहा है, लोगों को दर्शाता है, आयत जो है वृद्ध व्यक्तियों को, ये वृद्ध व्यक्ति हो गए, ठीक है, व्यक्तियों को दर्शाता है, और वृत्त जो है पुरुष को, ठीक है, पुरुष को दर्शाता है, तो उन पुरुषों की संख्या, उन पुरुषों की संख्या क्या है जो स्वस्थ हैं, लेकिन देखिए वृद्ध नहीं होना चाहिए, वृद्ध व्यक्ति नहीं होना चाहिए। तो वृद्ध देखिए ये पूरा काट दीजिए, ये नहीं होना चाहिए, क्या है ये पूरा खत्म कर दीजिए जो कहा है, तो इसमें नहीं आएगा। तो राइट आंसर देखिए कौन सा हो जाएगा, देखिए ये पुरुष है, ठीक है, ये आपका वृत्त जो है पुरुष हो गया है यहाँ से, ठीक है, वृत्त जो है पुरुषों को दर्शाता है। उन पुरुषों की संख्या क्या है जो स्वस्थ हैं लेकिन वृद्ध नहीं, तो ये त्रिभुज जो है आपका स्वस्थ, देखिए ये तो 3 आ रहा है आंसर में, तो ऑप्शन डी लगा दीजिए। तो इस प्रकार आपका सही हो जाए। जिसको कहे नहीं आना चाहिए उसको आप खत्म कर दीजिए, मूंद दीजिए, उसको काट दीजिए, ठीक। तो जो बचेगा आपका 3, देखिए ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला है, वह वेन आरेख चुने जो निम्न के बीच संबंध को सबसे अच्छी तरह से समझाता है। देखिए करें कि पति, परिवार, पत्नी, देखिए ये आपका परिवार हो गया, ठीक है भाई, परिवार हो गया, परिवार में आपका पति और पत्नी आ जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर देखिए 75 का कौन सा हो जाएगा, डी आपका सही हो जाएगा। परिवार के अंतर्गत ही तो पति पत्नी आता है, ठीक है, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अब इन प्रश्नों में आपके समय नहीं लगा। देखिए ये भी आपके आता है प्रश्न, इसमें भी आपका आसानी होता है। कहने कि शेर मांद, शेर जो है मांद में रहता है तो खरगोश कहाँ रहेगा भाई, ठीक है, मांद सबसे डेन माने गुफा में रहता है ना, तो वो गुफा में रहता है तो खरगोश कहाँ रहता है, करें खाई में, बिल में, गड्ढा में या छिद्र में, तो ये किस में रहता है, बिल में रहता है। ऑप्शन बी हो जाएगा सही। आइए देखते हैं अगला है। अब देखिए कहने कि निम्न कौन सा आरेख भारत, गुजरात, सूरत के बीच सबसे संबंध को सबसे अच्छी तरह से दर्शाता है। देखिए भाई ये इंडिया हो गया, भारत हो गया। अब देखिए आपका कौन, फिर सूरत हो जाएगा, ठीक है। फिर इसके सूरत किस में है भाई, गुजरात में है, तो ये आपका सही ऑप्शन बन जाएगा, ठीक है। तो ये इंडिया, ठीक है, गुजरात और ये आपका अंदर वाला सबसे सूरत, ठीक है। तो कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका राइट हो जाएगा ए नंबर, ठीक है। तो इस प्रकार आपको ध्यान देना है, ठीक है भाई। तो भारत के अंदर जो है कौन है, गुजरात, गुजरात के अंदर सूरत है। चलिए आइए देखते हैं ये वाला प्रश्न है आपके, ये भी आप पूछा गया था, सिंप्लीफिकेशन का है। चलिए इसको कर दीजिए भाई। तो देखिए 3 में 120 में भाग देंगे तो कितना आएगा, 40 आएगा, प्लस देखिए 8 त्रिक 24 हो जाएगा, माइनस का 40। अब देखिए 40 40 कितना होता है, जोड़ देंगे 80 माइनस का 20, ठीक है, 80 माइनस का सॉरी माइनस का 24 कितना आएगा अभी, यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा, सॉरी ये तो माइनस माइनस कट जाएगा, ठीक है, माइनस आगे लगा है, ठीक है, माइनस 40 प्लस 40 कट गया, तो कितना आंसर आया, ये आपका कितना आंसर आएगा, 24 आएगा, हो गया डी नंबर ऑप्शन, ठीक है। तो माइनस प्लस ध्यान देना है, ठीक है। तो 24 इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इनमें कितना समय लगा, ठीक है। चलिए आइए देखते हैं अगला है। चलिए ये देखिए फिर इस तरह से निम्नलिखित आकृति का अध्ययन करें और नीचे दिए गए प्रश्न का उत्तर दें, ठीक है। देखिए जो आपका वर्ग है प्रशिक्षित नर्सें हैं, ठीक है, और वृत्त जो है विवाहित जनसंख्या को बता रहा है, और त्रिभुज जो है अस्पताल में नर्सें हैं, तो ठीक है। तो आपको बताना है संख्या 7 से क्या दर्शाया जाता है, तो ये बताना है। देखिए 7 कहाँ आ रहा है, ये ठीक है त्रिभुज और वृत्त के अंदर आ रहा है, ठीक है भाई, त्रिभुज और वृत्त के अंदर आ रहा है, तो ये देखिए बंद कर दीजिए, ठीक है। तो ये आपको ध्यान देना है, 7 यहाँ है किसके, वृत्त और देखो वृत्त को क्या बताया, विवाहित जनसंख्या है, ठीक है, त्रिभुज अस्पताल में नर्सें, तो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा आपका। देखिए ऑप्शन है करें विवाहित प्रशिक्षित नर्सें, अस्पताल में विवाहित नर्सें, अविवाहित प्रशिक्षित नर्सें या प्रशिक्षित नर्सें। राइट आंसर आपका कौन सा हो जाएगा, तो देखिए ऑप्शन बी हो जाएगा, अस्पताल में विवाहित नर्सें, ठीक है। आइए देखते हैं अगला है, ये देखिए आपका दर्पण से प्रश्न आता है जो कि बहुत ही आसान होता है। वह विकल्प चुने जो दिए गए संयोजन की दर्पण छवि से काफी मिलता जुलता है। देखिए राइट आंसर आपका यहाँ कौन सा हो जाएगा। देखिए यहाँ पे अब जो है जब यहाँ पे आप दर्पण लगा देंगे, राइट में कह रहा है दर्पण लगा दीजिए, तो क्या करेंगे, तो पहले आपका क्या आ जाएगा, बी आ जाएगा। बी आपको कैसा बनेगा, उल्टा बनेगा, तो उल्टा तो देखिए यहाँ पे कौन सा, यहाँ पे आपके सब आ जाएगा। देखिए पहले क्या आएगा भाई, पहले तो आई आएगा ना, पहले आई आएगा क्योंकि ये उलट जाएगा तो आई आएगा, ठीक, आई ऐसे रहेगा, यच ऐसे ही रहेगा, ठीक है, यच में कोई परिवर्तन नहीं। 9 देखिए उलट जाएगा, 9 देखिए पहले में उल्टे नहीं, ये नहीं होगा, ठीक है। और 9, सॉरी 9 का 6 16 है, 16 आपका उल्टेगा, ठीक है, 16 जो है उल्टेगा, तो ये कैसे बनेगा, कुछ 16 तो ऐसे बन जाएगा, कुछ ऐसे, ठीक है। और देखिए 1 जो है ऐसे हो जाएगा, उधर को हो जाएगा, ठीक। और देखिए क्यू जो है ऐसे बनेगा और ए तो आपका सेम रहता है, ठीक है। देखिए 4 कैसे हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा, ठीक। और आर जो है आपका उलट जाएगा, आर जो है ठीक ऐसे बन जाएगा और बी जो है उलट जाएगा, कौन हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर डी नंबर आपका यहाँ सही हो जाएगा, ठीक है। तो ये 9 नहीं है, 16 था, ठीक है। चलिए तो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, डी हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। अब देखिए ये वाला भी आपका प्रश्न है, आया हुआ था, काफ़ी आसान था, ठीक है। तो देखिए इसमें पहले क्या करेंगे, फ्रैक्शन देख के कोई दिक्कत नहीं, परेशानी नहीं होना है। देखिए ये आपको 36 से भाग देना है, तो 108, सॉरी पहले आप यहाँ पे भाग दीजिए। देखिए 36 त्रिक का कितने हो जाएगा, 3 बार जाएगा, तो 3 गुणे 1/4 हो जाएगा। 36 त्रिक का कितना, 108 हो जाएगा, ठीक है भाई। प्लस देखिए 2/5 और देखिए 4 तिहाई 12 13, ठीक है, 4 तिहाई 12 1 13/4। तो ये अब आपको क्या करना है, सॉल्व करना है, ठीक है। सॉल्व करिए तो ये हो जाएगा 3/4, ठीक है, प्लस अब देखिए काट दीजिए 2 दूना 4, तो ये हो जाएगा 13/10 हो जाएगा, ठीक है। 13 बटे देखिए 5 दूना 10 ना, 13/10, तो एलसीएम आपका कितना हो गया यहाँ पे 40, 40 क्यों लेंगे, 20 ही ले लीजिए, हो जाएगा, ठीक है। तो 4 पंचे 20, 5 तिहाई 15, ठीक है, प्लस लगा दीजिए 10 दूना 20, 13 दूना 26, तो कितना हो गया भाई ये आपका हो गया 41, ठीक है, 41/20। डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, 20 सही, सॉरी 2 सही 1/20, ठीक है, ये आपका आंसर हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा, 2 सही 1/20, ठीक है। तो जो जितनी बार जाता है तो 20 दूना 4 जितनी बार जाता है वो आपको आगे लिखा जाता है, जो शेष बचता है ऊपर लिखा जाता है, और जिससे डिवाइड करें हैं वो आपका वही रहता है। तो 2 सही 1/20 इसका सही जवाब हो जाएगा। तो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा आपका, तो यहाँ पे ऑप्शन देखिए, यहाँ पे कौन सा हो जाएगा भाई, ये ऑप्शन नंबर देखिए सी सही हो जाएगा, ठीक, सी नंबर सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला देखते हैं। अगला है निम्नलिखित में कौन सा विकल्प नीचे दिए गए शब्दों का सार्थक क्रम होगा। अब आपको सार्थक क्रम में दिखाना है, ठीक है। चलिए देखते हैं भी। देखिए कह रहे हैं कि पहले क्या होगा, देखिए पहले दिन होगा, सुबह होगा, ठीक है, फिर क्या होगा, फिर आप क्या करेंगे, काम पर जाएंगे, ठीक है, काम करेंगे तो क्या हो जाएगा, आपको थकान लगेगी, ठीक है, थकान होगा। फिर क्या करेंगे, रात होगा भाई, फिर नींद आएगी, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसका सही हो जाएगा, देखिए सी नंबर सही हो जाएगा, ठीक है। तो पहले आपको इसी तरह से क्रम से लगाना है, तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। करें आरेख का अध्ययन करें और उन लोगों की पहचान करें जो कम से कम दो भाषाएं बोल सकते हैं। तो आपको देखिए कम से कम, अधिक से अधिक, अधिक से अधिक सब बोल सकते हैं। चलिए तो कौन कौन, देखिए ई जो है आपका अंग्रेजी भी बोल सकता है, फ्रेंच भी, तो ई हो गया। अब यफ देखो जर्मन और अंग्रेजी बोल सकता है, यफ हो गया। और डी जो है फ्रेंच और जर्मन बोल सकता है, तो ये तो हो गए दो दो भाषाएं वाले, ठीक है, जो दो भाषाएं बोल रहे थे। अब इन्होंने कहता अगर केवल शब्द लगा देता, क्या भाई केवल केवल शब्द लगाता तो आंसर ई एफ डी होता, लेकिन इन्होंने केवल नहीं लगाया है, तो एक और बंदा है जी, जी भी लेंगे, ठीक है। तो ऑप्शन इसका कौन सा राइट हो जाएगा, यहाँ पे सही ऑप्शन हो जाएगा जी, ठीक, ई एफ डी जी। यहाँ पे राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा भाई, सी नंबर सही हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आपको ध्यान देना है, केवल शब्द लगा देता तो आपका यही ऑप्शन ई एफ डी होता, जी ना होता, लेकिन इन्होंने केवल नहीं लगाया है, तो दो भाषाओं के साथ साथ और जितनी दो से अधिक भाषाओं को भी लेना है, ठीक है। तो ऑप्शन एफ सी सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला, अगला देखते हैं अभी। फिर आया है कहना कि यदि माइनस का अर्थ भाग है, तो देखिए माइनस का अर्थ जल्दी से लिख लीजिए, ऐसे भाग है, प्लस का अर्थ गुणा, भाग का अर्थ क्या है घटाव, और गुणा का अर्थ क्या है भी जोड़, ठीक। तो ये ऐसे लिख लीजिए। अब यहाँ पे रख दीजिए, देखिए 18, देखिए गुणा का अर्थ क्या है प्लस है, तो प्लस रखेंगे 36 उतार लेंगे, ठीक है। और देखिए भाग का अर्थ क्या है माइनस है, तो माइनस 6 कर देंगे। माइनस का अर्थ क्या है भाग है, तो भाग लिख देंगे भी, और प्लस का अर्थ क्या है गुणा है, तो गुणा 3 लिख देंगे। सॉल्व कर लीजिए इसी को, ठीक है। तो यहाँ देखिए 2 तिहाई 6 कर देंगे, ठीक है। तो आपको ये जोड़, यही देखिए यहाँ पे आप वहाँ यहाँ मान लीजिए आपको जल्दी करना है तो इसको जोड़ लीजिए, 8 6 14 और 3 1 4 1 5 54 हो गया, ठीक है। और देखिए ये देखिए मल्टीप्लाई है तो 2 3 3 3 का 9, माइनस का 9 घटाएंगे तो कितना आएगा 45, ठीक है। देखिए अब यहाँ पे ऑप्शन में आपके 45 नहीं है, ठीक है, तो एक इनमें से कोई नहीं कर लीजिएगा, ठीक है। तो ऑप्शन यहाँ पे नहीं मैच करेगा, तो इस प्रकार आप इसमें कह देंगे इनमें से कोई नहीं, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। अगला कहना है कि वह वेन आरेख चुने जो निम्न के बीच संबंध को सबसे अच्छी तरह से समझाता है। चलिए कहना कि मनुष्य, चूहे, डॉक्टर, ठीक है भाई। तो यहाँ पे देखिए मनुष्य जितने मनुष्य के अंतर्गत कौन आएगा, डॉक्टर आएगा, ठीक है, डॉक्टर आएगा, और चूहे जो है अलग हो जाएगा, ठीक। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी सही हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपके मनुष्य हो गए, ठीक है, मनुष्य के अंतर्गत आपके डॉक्टर आ जाएगा, ठीक है, और चूहा जो है आपका क्या होगा, अलग होगा, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला। देखिए ये वाला, ये एकदम फ्री का नंबर रहता है अगर इन प्रश्नों को आपको गलत नहीं करना है। देखिए इसको पढ़ना, निम्नलिखित प्रश्न में एक शब्द दिया गया है, उसके बाद चार शब्द दिए गए हैं, जिनमें से दिए गए शब्द के अक्षरों का उपयोग करके एक शब्द बनाया जा सकता है। यहाँ ध्यान दीजिए, किसी में नहीं बनाया जा सकता है आता है, दो प्रकार से ये प्रश्न बनता है, किसी में नहीं बनाया जा सकता और किसी में बनाया जा सकता है। तो इसमें आपको शब्द बनाया जा सकता है, वह शब्द कौन है, तो यहाँ आपको एक शब्द दे देगा, ठीक है, डिटर्मिनेशन, यहाँ एक शब्द दिया गया है और इसी शब्दों का प्रयोग करके कौन सा बनाया जा सकता है ये पूछना है। देखिए यहाँ पहला ऑप्शन चेक करते हैं, TE, देखिए TE है, आर आर है, इसमें आपको आर है भाई, यम यम है, आई है, देखिए यम आई है, यम आई है, NA है, देखिए NA है, TE T, देखिए TE, ठीक, देखिए दो टी है तो दो बार टी आया, कोई दिक्कत नहीं, ठीक, और ई और डी, तो देखिए ऑप्शन ए ही में ही आपका यहाँ पे मिल रहा है, ठीक, तो ऑप्शन ए में मिल रहा है। अगर ऑप्शन सी देखेंगे तो देखिए ऑप्शन में सी यहाँ पे आ गया है, तो यहाँ पे इसलिए ये नहीं होगा, ठीक है। और आपको देख लेना है, देखिए यहाँ पे वी आ गया है, तो वी आपको नहीं, ऑप्शन बी में देखिए वी आ गया है, ठीक है। इस प्रकार आपको चेक कर सकते हैं, लेकिन आपका पहला ही मिल जाएगा तो आपको चेक करने की जरूरत नहीं है सभी ऑप्शन, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अब देखिए ये प्रश्न आपका पूछा गया था, प्रश्न जो कि आसान है, कह रहा है कि निम्नलिखित आकृति में कितने त्रिभुज हैं, ठीक है भाई, यहाँ पे त्रिभुजों की संख्या आपको बतलाना है। तो हमने बताया कि आपको ऐसे गिन लीजिए, 1 2 3 4 5 6 और 7, इनको सबको जोड़ लेना है, ठीक है। तो ये आपको जोड़ लेना है, 1 2 3 4 5 6 7, ठीक है। तो इनको आप जोड़ेंगे तो कुल कितने हो जाएगा, तो देखिए 1 + 2 + 3 + 4 + 5 + 6 + 7, ठीक है। तो यहाँ पर राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, देखिए को जोड़ेंगे तो 28 आएगा, ऑप्शन सी आपका यहाँ सही हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार आपको ये करना है। चलिए आइए देखते हैं अगला है, कहने के निम्नलिखित में से कौन सा आरेख देखिए बुद्धि, चिंता और शक्ति के बीच संबंध को सबसे अच्छी तरह से दर्शाता है, ठीक है। तो देखिए शक्ति, देखिए बुद्धि, भाई बुद्धि है जरूरी नहीं कि आपके अंदर बहुत क्या हो, शक्ति हो, ठीक है। तो ये जो है आपके अलग अलग दिखाएंगे, बुद्धि अलग बात है, चिंता अलग बात है, शक्ति अलग बात है। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ सही हो जाएगा। आइए देखते हैं ये प्रश्न आपसे है, करें कि 2 × 6 - 12, तो आप डिवाइड इनको क्या कर देंगे, भाग दे देंगे, 3 आ जाएगा, तो ये 6 दूना 12 कर देंगे, माइनस का 3 प्लस का 2 कर देंगे, तो ये हो जाएगा 12 2 14 माइनस 3 9 3, 14 माइनस 3 कितना हो जाएगा 11, ठीक। तो ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, ठीक है भाई, 11 यहाँ आंसर हो जाएगा। तो ये इन प्रश्नों में जो कि आए हुए थे एकदम आसान थे। आइए देखते हैं अगला है। अब ये भी आपके आसानी प्रश्न के अंतर्गत आता है।
कहें यस ए से लंबा है और आर सी से लंबा है लेकिन वी से छोटा है, यस सी से छोटा है तो इनमें से सबसे लंबा कौन है, ठीक है। तो आपको ये दिखाना है। तो कहने कि यस ए से लंबा है तो ऐसे बनाना है यस ग्रेटर देन ए, ठीक है। आगे देखिए, अब ये यस जो है सी से छोटा है, तो देखिए यहाँ अलग, यहाँ पढ़ लीजिए आप, देखिए लास्ट में पढ़िए, कहना है कि यस जो है सी से क्या है, छोटा है, तो सी ग्रेटर देन यस हो जाएगा। अब यहाँ पे आ जाइए, आर जो है सी से लंबा है तो भाई आर को ग्रेटर कर दीजिए, आर से सी हो गया लंबा, ठीक है। लेकिन वी से क्या है, छोटा है, तो वी जो है सबसे ग्रेटर हो जाएगा, वी सबसे बड़ा हो जाएगा, ठीक है। लेकिन कह रहा है ना, लेकिन किसके लिए है, आर के से आया है, लेकिन आर जो है वी से क्या है, छोटा है, तो आर के पहले क्या हो जाएगा, वी, ठीक। तो ये आपका सही बनेगा, तो आर जो है वी जो है सबसे बड़ा हो जाएगा, ए सबसे छोटा हो जाएगा। तो पूछ रहा है कि इनमें से सबसे लंबा कौन है भाई, लंबा कौन है, वी, तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा आपका 99 का ऑप्शन नंबर ए यहाँ सही हो जाएगा, वी जो है सबसे लंबा है। अगर सबसे छोटा पूछता तो आपको बताना है, ठीक है, ए नंबर। अगर इसी में पूछता कि सबसे बीच में कौन है भाई, तो बीच में आपको निकाल देना है दो बाहर से दो सी आ जाता। तो इस प्रकार आपको प्रश्न पूछा जा सकता है। अगला देखते हैं, अब देखिए ये भी डायग्राम का है, तो यहाँ देखते हैं। देखिए ये जो आयत है वह विवाहित लोग को बता रहा है, जो सर्किल है वो संयुक्त परिवार के रहने वाले के लोग को लिए, त्रिभुज जो है स्कूल शिक्षक को बता रहा है। तो पूछा है कौन से अक्षर से उन लोगों को दर्शाया जाता है जो संयुक्त परिवार में रहते हैं लेकिन ना तो विवाहित हैं और ना ही शिक्षक हैं, तो ये आपको बताना है, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, चलिए भी तो कह रहे हैं कि कौन सा लोगों को दर्शाता है संयुक्त परिवार में रहते हैं। देखिए संयुक्त परिवार किसको बता रहा है, ये सर्किल को, ये वाला, ठीक है, ये करिए, में रहते हैं लेकिन ना तो कह रहे ना तो विवाहित हैं और ना ही शिक्षक हैं, तो कौन है भाई, तो इसमें आपका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है, तो टी ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन डी यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक है, टी सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। तो यहाँ पे आपसे पूछा गया है संयुक्त परिवार हो, संयुक्त परिवार ये सर्किल को बता रहा है, और आपसे पूछा रहा है कि ना विवाहित हो, तो विवाहित किसको बता रहा है भाई, ये वाले को, ठीक है, ये वाले को, आयत को, और ना ही शिक्षक हो, शिक्षक किसको बता रहा है, ये त्रिभुज को, ठीक। तो ये नहीं होना चाहिए, टी बचा ये, ठीक है, ऑप्शन डी सही हो जाएगा, ठीक है। आप ऐसे काट दीजिए इनको तो टी ही आपका बच रहा है, ऑप्शन डी हो जाएगा सही। अगला देखते हैं, अगला कहने की निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प नीचे दिए गए शब्दों को सार्थक क्रम में होगा, तो ये आपको बताना है भी। तो पहले आपका क्या होगा, देखिए पहले आपका देखिए कह रहे हैं कि देखिए जन्म, मृत्यु, अंत्येष्टि, अंत्येष्टि मतलब आप जानते हैं मतलब अंतिम संस्कार, मनुष्य जब मृत्यु हो जाती है, ठीक। ऑप्शन 4 विवाह, शिक्षा। तो पहले तो भाई जन्म होगा, तो देखिए पहला पहला यहाँ, और ये तो गलत हो गए, ठीक। तो मतलब कि सी या तो डी होगा। जन्म के बाद क्या होगा, तो वो पाएगा शिक्षा भाई, क्या पाएगा? शिक्षा। तो पहला और पांचवा, तो इस प्रकार देखिए पहला और पांचवा सिर्फ ऑप्शन सी में है, तो ऑप्शन सी यहाँ सही हो जाएगा, ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा और चेक करने की जरूरत नहीं है, कर सकते हैं भाई। अंत्येष्टि आपका अंतिम संस्कार बाद में आता है, तो ये तीसरा है, देखिए तीसरा इसमें तीसरा सी वाले में ही ऑप्शन में है, तो पूरा चेक करने की जरूरत भी नहीं है, ठीक है। तो इस प्रकार आपका पहला पांचवा, फिर विवाह होगा, ठीक है भाई, जन्म होगा, शिक्षा पाओगे, विवाह होगा, फिर क्या होगी, मृत्यु हो जाएगी, फिर अंतिम संस्कार हो जाएगा, सी सही हो जाएगा। चलिए आइए देखते हैं अगला है। अगला कहने वह वेन आरेख चुने जो दी गई वस्तुओं के बीच संबंध को सबसे अच्छी तरह से समझाता है। कहने जानवर, सब्जियां, आलू। बताइए भाई राइट आंसर आपका यहाँ कौन सा हो जाएगा। देखिए भाई सब्जी, ठीक है, सब्जी बाहर आएगा, सब्जी के अंतर्गत आलू, आलू जो है सब्जी के अंतर्गत आती है, ठीक है, तो आलू अंदर हो जाएगा और लेकिन जानवर जो है आपका बाहर हो जाएगा, ठीक। तो ये ऑप्शन आपको यहाँ कोई फिगर नहीं दिख रहा है, ठीक है, तो इनमें से आप ऑप्शन एक कर लीजिए, इनमें से कोई नहीं, ठीक है, कोई नहीं, ठीक है। तो सब्जी बाहर हो जाएगी, सब्जी के अंतर्गत क्या आएगी, आलू आती है, ठीक है, ठीक है भाई, सभी आलू क्या है, सब्जी है, ठीक है, तो ये इसके अंतर्गत आएगा और लेकिन आपका जानवर जो है अलग हो जाएगा, ये डायग्राम बनेगा, इसमें आपका कोई भी ऑप्शन सही नहीं, तो इनमें से कोई नहीं, ठीक है। आइए अगला देखते हैं। अगला कहना है कि दिए गए चित्र में यदि त्रिभुज डॉक्टर को दर्शाता है, वर्ग वकील को, लिख लीजिए भाई, त्रिभुज जो है डॉक्टर को, ठीक है, वर्ग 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 मतलब आयत, ये आयत का तीरा दिख रहा है, वर्ग ही कहा है तो वर्ग मान लेते हैं, वकील, ठीक है, दर्शाता, और वृत्त जो है साक्षर, ठीक है। अब इसको तुरंत बता दीजिए दर्शक, तो उन डॉक्टरों को देखिए, डॉक्टरों कौन है, ये डॉक्टर हैं भाई, त्रिभुज, उन डॉक्टरों और वकीलों की संख्या क्या है जो साक्षर हैं, तो साक्षर कौन है, ये है भाई, ठीक है। देखिए 5 हो जाएगा ऑप्शन बी यहाँ सही हो जाएगा, ठीक है, ठीक है। 5 लोग जो हैं क्या हैं, डॉक्टर और वकील की संख्या क्या है जो साक्षर हैं, तो साक्षरों की संख्या कितनी हो जाएगी, 5 हो जाएगी, जो कि वकील और डॉक्टर हैं, ठीक है, यही आएंगे, ठीक। आइए देखते हैं अगला है। अगला ऐसे कह रहे हैं कि यदि प्लस का अर्थ है भाग, ठीक है, तो आप यहीं पे डायरेक्ट करते हैं भाई 18 लिख लेते हैं, प्लस का अर्थ कह रहे हैं कि भाग है तो भाग लगा देंगे सिंबल, ठीक है, प्लस का अर्थ भाग, भाग का अर्थ गुणा, देखिए भाग का अर्थ गुणा, ठीक है, और गुणा का अर्थ घटाव, जब सीरियल में रखा है तो कोई जरूरत नहीं लिखने की बार बार, ठीक है। गुणा का अर्थ घटाव मतलब 5 हो जाएगा और माइनस का अर्थ जोड़ हो जाएगा, माइनस का अर्थ जोड़ हो जाएगा, जोड़ 2, ठीक। सॉल्व कर लीजिए भाई, ये 6 तिरिक 18 और 18 और 7 तिरिक 21 हो जाएगा, गुणा चिन्ह लगा है, ठीक है, -5 प्लस 2 तो ये हो जाएगा 23, ठीक है भाई, 23 माइनस का 5 घटा दीजिए 18, आंसर बी सही हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला है।
देखिए निम्नलिखित प्रश्न में से एक शब्द दिया गया है, उसके बाद चार शब्द दिए गए हैं, जिनमें से एक दिए गए शब्द अक्षरों का उपयोग करके नहीं, देखिए आपकी नहीं वाला पूछा गया है, नहीं बनाया जा सकता है। चेक करिए भाई, चेक करिए। देखिए ME, देखिए ME तो है, ए नंबर चेक करिए, ME है, D भी है, D हो गया, ठीक है, आई भी है और आपका C भी है, फिर आई। देखिए आई यहाँ दो बार लिख दिया गया है, ये भी ध्यान देखना, अगर एक बार शब्द में आई है, एक बार आई है तो एक बार ही आना चाहिए, डबल बार ना आएगी। ये मतलब ना समझिएगा या तो आई है कई बार भी लिख सकते हैं, सिर्फ एक ही बार लिखना है। तो देखिए आई यहाँ दो बार लिख दिया गया है, तो इस प्रकार आपका जोन कहना है नहीं बनाया जा सकता, भाई ये नंबर ही हो जाएगा। और चेक करेंगे तो आपका सब बनेगा, ठीक है। आई अगर सिंगल बार आया है तो ऑप्शन में भी सिंगल बार ही होना चाहिए, डबल बार नहीं होना चाहिए, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नहीं वाला हमको, ये देखिए दर्पण का प्रश्न है जो कि आसान था। कहें कि इतना ये एक्स, ये दर्पण दिया गया है आपको, ये छवि, ठीक है, तो ये बताना है। तो देखिए ये जो है आपका उलट हो जाएगा तो कैसे बनेगा, ये आपका ऐसे बन जाएगा, ठीक है, ऐसे बन जाएगा, ठीक, और ठीक है ये इस तरह से बनेगा। तो देखिए कौन सा इसमें होगा, देखिए ऑप्शन नंबर इसका पहला ही सही हो जाएगा, ऑप्शन पहला ही, पहला वाला ही बनेगा। और देखिए ये उल्टा बन रहा है, ठीक है, और ये जैसे है वैसे बन गया है तो नहीं होगा, उलट गया है, ठीक। तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। और देखिए गोला वाला भी चेक कर लीजिएगा, ठीक है, ये जो है ऐसे ही होगा, इसमें आपका इधर है तो ये इधर आ जाएगा, ठीक है, ये इधर आ जाएगा, ठीक है। अगला है कहने की निम्नलिखित में से एक शब्द दिया गया है, देखिए वही है, ये वर्ड दिया गया है, अरे वही क्वेश्चन रिपीट हो गया, ठीक है, जाने दीजिए इसको। आइए देखते हैं इसको। कहने पिघलना, तरल, जमना, तो इसका राइट कौन सा है? जिस प्रकार पिघलना से संबंध तरल से, उसी प्रकार जमना से क्या होगा भाई, जम के कह रहे हैं कि बर्फ होगा, ऑक्सीजन होगा, ठोस होगा या दाब होगा। तो राइट आंसर आपका यहाँ सी हो जाएगा, ठोस हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। ये भी आपका देखिए प्रश्न आसान होता है। तो इसको देखिए कैसे करते हैं, इसमें वर्ग की संख्या पूछ रहा है तो इसको काउंट कर लीजिए, 1 2 3, वैसे ही 1 1 2 3, ठीक है, 2 3, इस प्रकार आपको देखो ऐसे इसका मल्टीप्लाई करके जोड़ दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, मल्टीप्लाई करके जोड़ देना है, ठीक है। तो 3 × 3 बराबर 9 हो गया, 2 × 2 4, 1 × 1 बराबर 1, जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, 10 4 14, तो मतलब ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, सी नंबर यहाँ सही हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार आपको ये करना है, 14 ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखते हैं, आकृति का अध्ययन करें और नीचे दिए गए प्रश्न का उत्तर दें, ठीक है, यहाँ पे करना है आपको।
कह रहे हैं कि देखिए बड़ा वाला वृत्त है नियोजित लोग को बता रहा है, तो ये बड़ा वाला नियोजित कर लीजिए, ठीक है, और पिछड़े लोग छोटा वाला, ठीक है, और शिक्षित लोग को त्रिभुज। तो ये आपको बताना। कहें कितने पिछड़े लोग क्या हैं, शिक्षित नहीं है, तो शिक्षित वाला भैया इसको क्या करना है, क्या करना है, उसको हटा देना है, ठीक है, ठीक। तो इसका ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, कितने पिछड़े लोग शिक्षित नहीं है, ठीक है। तो पिछड़े लोग कौन है, ये छोटा सर्किल, ठीक है, छोटा सर्किल वाला। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे 17 ये नहीं कहा है कि आपका क्या नियोजित लोग नहीं होना चाहिए, तो ये भाई नियोजित लोग को भी लेंगे ना, तो 17 प्लस 5 22 हो जाएगा, ऑप्शन सी यहाँ सही हो जाएगा, ठीक है। अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा, देखिए समुद्र, पृथ्वी, सूर्य के बीच संबंध को सबसे अच्छी तरह से दर्शाता है। यहाँ पे राइट आंसर आपका हो जाएगा, ठीक है, कौन सा हो जाएगा, देखिए पृथ्वी, पृथ्वी ये हो गई, ठीक, इसके अंदर कौन आएगा भाई, पृथ्वी पे समुद्र आएगा, सूर्य जो है आपका अलग आएगा, ठीक है। ये पृथ्वी हो गई और ये आपका समुद्र अंदर वाला हो गया और ये सूर्य हो गया, ठीक। तो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, सी सही हो जाएगा भाई, ऑप्शन सी यहाँ सही हो जाएगा, ठीक है। आइए देखते हैं अगला, ये देखिए इसको आपको सरलीकरण करना था। देखिए इसको डिवाइड कर दीजिए, पहले डिवाइड करेंगे तो 12 तिहाई 36, 30 आ गया, ठीक है, प्लस 4 तिहाई 12, तो जोड़ दीजिए भाई 42 आंसर हो गया, राइट भी हो गया। कितना आसान प्रश्न है। चलिए अगला देखते हैं, करें कि के जी से बड़ा है, तो के ग्रेटर देन जी बड़ा है, जी ए से बड़ा है, जी जो है ए से बड़ा, ए जो है आर से छोटा है, ठीक है, जी ए से बड़ा है भाई, ग्रेटर देन ए कर दीजिए, आर ए जो है आर से छोटा है, मतलब आर को बड़ा कर देना है ए से, आर जो है जी से छोटा है, तो अब आर यहाँ जी के बाद आएगा, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। तो इनमें से कौन सबसे छोटा है, तो भाई छोटा तो ए हो गया ना, तो ऑप्शन डी यहाँ सही हो जाएगा, ठीक है, ठीक, ऑप्शन डी यहाँ सही हो जाएगा। अगला देखते हैं, कह रहे हैं कि आपको देखिए नहीं बनाया जा सकता है, ये शब्द दिया गया, इसी शब्द से आपसे, ये शब्द से आपको बनाना है, कौन सा नहीं बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप चेक करिए भाई, नहीं वाला करना है, तो देखिए आपका राइट आंसर यहाँ डी वाला हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए पी ई पी ई है, एन एन है, एन देखिए एन मैंने कहा कि एक बार एन आया है तो यहाँ भी एक बार ऑप्शन में आना चाहिए। देखिए यहाँ एन दो बार आया, इसलिए यहाँ जो है नहीं बनाया जा सकता, डी नंबर हो जाएगा।
आइए देखते हैं अगला है, कहने निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प नीचे दिए गए शब्दों का सार्थक क्रम होगा, बताइए भाई। तो पहले क्या हो जाएगा, यहाँ पे सार्थक क्रम में लगाना, देखिए शिशु आएगा, शिशु आएगा, फिर क्या आएगा भाई, फिर आपका फिर बच्चा होगा, मतलब बच्चा बनेगा, बड़ा होगा थोड़ा से, शिशु फिर बच्चा, देखिए 1 5, भाई 1 5 देखिए और ऑप्शन में कहीं दिख ही नहीं रहा है, दिख ही नहीं रहा। और लास्ट वाला देख लीजिए तो यहाँ पे वयस्क होगा, ठीक है, किशोर होगा कि बूढ़ा होगा, तो किशोर आएगा, फिर आपका वयस्क हो जाएगा, फिर आपका दूसरा देखिए लास्ट में बूढ़ा आ जाएगा, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगर आपको ऑप्शन से हिट कर लेना है, एक दो चेक करना है, अगर किसी में नहीं मैच कर रहा है तो ऑप्शन वही वाला हो जाएगा जो पहला दूसरा मैच कर रहा है, ठीक। तो इस प्रकार आपका ऑप्शन नंबर सी सही है। तो ये कुछ जो है इंपॉर्टेंस प्रश्न थे जो कि आपको एग्जाम में गलत नहीं करना है। अगर इन प्रश्नों को आप गलत करते हैं तो निश्चित रूप से अपनी सफलता से काफ़ी दूर जा रहे हैं, ठीक है भाई। तो आशा करता हूँ ये आपको पसंद आया। अगर पसंद आया तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। तो वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।